नमस्कार दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में भी यहाँ पर नोटिफिकेशन बार में यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर की ओर अगर आपको जो है क्लॉक का आइकन आ रहा है कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आपको घड़ी का क्लॉक का जो है आइकन शो हो रहा है। अगर आप इस आइकन को अगर आप रिमूव करना चाहते हो, हटाना चाहते हो, तो किस तरीके से आप अपने मोबाइल में यहाँ से जो है क्लॉक आइकन को आप कैसे हटा सकते हो। तो इसके लिए गाइज़ आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल में क्लॉक का आपको जो एक एप्लीकेशन मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, एक घड़ी वाले आइकन वाला आपको कुछ इस प्रकार से जो है एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो क्लॉक का जो है ऑप्शन इस तरीके से यहाँ पर एप्लीकेशन शो हो रहा है। तो अगर आपके मोबाइल में ये एप्लीकेशन नहीं दिख रहा है तो आपको जो है चेक करना है, आपके मोबाइल में हर किसी के मोबाइल में ये जो है ऑप्शन ज़रूर आता है। तो आपको कुछ इस प्रकार से इन फोल्डर में यहाँ पर आपको कहीं ना कहीं छुपा हुआ दिख जाएगा। तो आपको जो है इस क्लॉक वाले आइकन पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से अगर आपके इस क्लॉक वाले एप्लीकेशन में यहाँ पर अलार्म का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर क्लिक करने के बाद अलार्म ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करोगे, अगर आपके मोबाइल में पहले से इस तरीके से कोई अलार्म सेट है तो यहाँ से आपको जो है अलार्म को आपको टर्न ऑफ कर देना है। जी हाँ दोस्तों, इस तरीके से आपको इन सभी अलार्म को बंद कर देना है और बंद करने के बाद यहाँ से ये ऑप्शन हट जाएगा। जी हाँ दोस्तों, बंद करने के बाद आपका जो है यहाँ से ऊपर से जो है क्लॉक का घड़ी का आइकन जो है रिमूव हो जाएगा। इसके बाद आप अपने मोबाइल को रीस्टार्ट कर सकते हो। अगर ये बंद करने के बाद भी क्लॉक का आइकन नहीं हट रहा है तो आप अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करने के बाद ऑन कर लेना है। उसके बाद आपका जो है यहाँ से क्लॉक का आइकन हट जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल में जो है क्लॉक के आइकन को आप हटा सकते हो। तो गाइज़ कैसा लगा ये वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताना।